आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे वार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा सात। इसमें आपको सौ नंबर का पूर्णांक और दो घंटे तीस मिनट का टाइम मिलेगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना नाम और अनुक्रमांक फिल कर लेना है। उसके बाद जो है प्रश्न पत्र को हल करना है। किस प्रकार से आपका प्रश्न पत्र आएगा, देखो पहले आपको नोट दिया गया होगा, सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं, यानी सभी प्रश्न आपको करना है, कोई भी प्रश्न आपको मिस नहीं करना है। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प चुनकर लिखिए, और इसमें आपको पांच बहुविकल्पी प्रश्न दिए जा रहे हैं, जिसमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं और एक ऑप्शन सही है, उसे अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, मोहम्मद तुगलक ने चांदी के स्थान पर सिक्के चलाए थे। ए ऑप्शन है सोने के, बी है मिश्र धातु के, सी चमड़ा और डी कागज के। तो किस धातु के जो है सिक्के चलाए थे? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाता है, बी ऑप्शन मिश्रित धातु के सिक्के चलाए थे। दूसरा क्वेश्चन दिया गया है कि लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था, जिसका जो राइट आंसर आपका होगा इब्राहिम लोदी। क्या होगा? इब्राहिम लोदी। तीसरा क्वेश्चन दिया गया है कि किसी स्थान विशेष में चलने वाली विशिष्ट हवाओं को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है नियतवाही, बी ऑप्शन है आपका अनियतवाही और सी ऑप्शन है पछुआ पवने और बी ऑप्शन है व्यापारिक पवने। तो किन नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नियतवाही पवने हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन इसमें दिया गया है, यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है, थोड़ा सा ध्यान देंगे। चौथा क्वेश्चन आपका दिएगा, पिगमी कहाँ के निवासी हैं? अमेजन घाटी, जायरे घाटी, मनाया घाटी या उपरोक्त में से सभी। तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा जायरे घाटी में पिगमी निवास करते हैं। पांचवा क्वेश्चन देगा, ज्वार भाटा की उत्पत्ति का मुख्य कारण क्या है? तो इसके लिए आपको ऑप्शन देखो दिए जा रहे हैं कि पृथ्वी के घूर्णन के कारण, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण के कारण, पवनों के द्वारा या हिमखंड के कारण। तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण के कारण। दूसरा नंबर क्वेश्चन आपका मिलेगा, सही और गलत का चुनाव करना है। इसमें आपका फर्स्ट कथन दिया गया है, वायुमंडल में अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन गैस पाई जाती है, तो ये आपका सही दिया गया है, अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन होती है। दूसरा है, पिगमी लोग गोरे व लंबे होते हैं, यहाँ गोर लिखा है, गोरे होगा, गोरे व लंबे होते हैं। तो पिगमी लोग नाटे और काले होते हैं, इसलिए ये जो दूसरा वाला आपका कथन दिया गया है ये गलत है। और तीसरा क्वेश्चन दिया गया, हुमायूं की मृत्यु चौसा के मैदान में हुई थी, तो ये भी आपका गलत है, क्योंकि हुमायूं की मृत्यु जो है एक पुस्तकालय में उसकी सीढ़ियों से लड़खड़ा कर गिरने से हुई थी, तो ये आपका जो है गलत है। और चौथा क्वेश्चन आपका दिया गया है कि बाबर ने इब्राहिम लोदी को पानीपत के युद्ध में परास्त किया था, तो ये आपका सही है। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, ये भी आपका राइट दिया गया है। तो इसमें जो आपका तीसरा और चौथा और दूसरा और तीसरा जो ऑप्शन है वो आपका गलत है, बाकी तीन जो है कथन सही दिए गए हैं। तीसरा क्वेश्चन आपका दिया है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो गज ए सिकंदरी की लंबाई इंच होती है, कितने इंच होती है? तो तीस इंच होती है, यहाँ पर आपको लिख देना है कितना होती है, तीस इंच। भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना बाबर ने की थी, तो इसमें जो है आपको बाबर भर लेना है। दूसरे वाले में क्या हो जाएगा, बाबर। संघ कई राज्यों से मिलकर बना होता है, तो यहाँ पर राज्य भर लेना है। क्या भरोगे, राज्य। तीसरे वाले में क्या भरेंगे, राज्य भर लेंगे, ठीक है। और चौथा दिया गया है पवनों की दिशा में परिवर्तन लाने वाले बल को क्या कहते हैं? तो कोरियालिस बल कहते हैं। क्या कहते हैं? कोरियालिस बल, ठीक है। तो इसका जो आपका राइट कथन हो जाएगा कोरियालिस बल, ये आपको भर लेना है। पांचवा दिया गया है कि वायुदाब मापते हैं, तो वायुदाब मिली बार द्वारा मापा जाता है, ठीक है, मिली बार द्वारा, तो मिली बार इसमें भर लेना है। फिर जब चौथा क्वेश्चन आपको मिलेगा दस नंबर के लिए, ये है मिलान करना है। तो देखो लिखा है कोटोपैक्सी, इसको कहाँ मिलाओगे? कोटोपैक्सी आपका क्या है? एक ज्वालामुखी है। क्या है? ज्वालामुखी है। तो कोटोपैक्सी को आपको मिला देना है, ज्वालामुखी में मिला देना है। और डिग्री सेल्सियस, डिग्री सेल्सियस क्या है? ये आपका है तापमान मापने की इकाई। कार्यपालिका कानून को लागू करने का कार्य करता है। चौसा का युद्ध, चौसा का युद्ध किस पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था, ये इससे मिला देना है। मनसबदारी प्रथा अकबर ने चलाया था, तो इस प्रकार से सही मिलाना आपको कर देना है। पांचवा खंड आपका दिया गया है कि सभी खंडों के उत्तर दीजिए। पांचवें नंबर प्रश्न में क्या है, सभी खंडों के उत्तर देना है और प्रश्न आपके दिए गए हैं पाँच। पाँच क्वेश्चन पंद्रह नंबर के, यानी तीन नंबर का प्रति क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो दिया गया है, पानीपत का प्रथम युद्ध किस किनके मध्य लड़ा गया था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य लड़ा गया था। दूसरा देखो दिया गया है क्वेश्चन कि विजयनगर साम्राज्य की नींव किसने रखी थी? तो विजयनगर साम्राज्य की नींव हरिहर बुक्का नामक दो भाइयों ने रखी थी, तो इसमें ये लिख देना है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है, आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, वायुमंडल में कौन सी गैसें हैं और इनका प्रतिशत क्या है? तो वायुमंडल में अनेक गैसें हैं, जैसे नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट है आपका, इक्कीस परसेंट आपका ऑक्सीजन है और कार्बन डाइऑक्साइड आपका जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन परसेंट है और बाकी जीरो दशमलव नौ सात परसेंट में क्या है, सभी गैसें हैं। सदाबहार वन किसे कहते हैं? तो सदाबहार वन वह होते हैं जो अपनी पत्तियों को एक साथ नहीं मतलब जो है गिराते हैं, उनकी पत्तियां एक तरफ गिरती हैं, दूसरी तरफ क्या है निकलती रहती हैं, मतलब सदाबहार मतलब हर समय वह हरे भरे रहते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है कि सभी खंडों के उत्तर दीजिए। इसमें भी पांच खंड दिए गए हैं और इनके उत्तर आपको देना है। ये बीस नंबर में है, यानी कि पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है। ज्वार भाटा क्या है, यह कैसे उत्पन्न होता है, ये आपको लिखना है। दूसरा क्वेश्चन आपका दिया है कोरियालिस बल से आप क्या समझते हैं। तीसरा है लोदी वंश की उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। चौथा क्वेश्चन है कि शेरशाह सूरी दिल्ली का शासक कैसे बना। और पांचवा क्वेश्चन है एफ आई आर कहाँ दर्ज किया जाता है। तो इन क्वेश्चंस के बहुत ही आसान क्वेश्चन हैं, आपको जवाब देना है। प्रति क्वेश्चन आपको चार नंबर मिलेंगे। सातवां क्वेश्चन आपका दिया गया है किन्हीं पांच खंडों के उत्तर दीजिए। कोई पांच करना है, इसमें सात दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है सल्तनत कालीन प्रशासन का वर्णन कीजिए। अकबर ने धार्मिक सहिष्णुता बढ़ाने के लिए क्या किया। केंद्रीय मंत्रिपरिषद का गठन कैसे होता है। मौसम और जलवायु में अंतर क्या है। सुनामी क्या है, ये तरंग से किस प्रकार भिन्न है। वायुमंडल का हमारे लिए क्या महत्व है। नागरिकों के लिए मौलिक अधिकार क्यों जरूरी हैं। तो ये आपका जो है क्वेश्चन पेपर सामाजिक का रहा। और कैसा लगा सामाजिक का पेपर, तो आप सभी लोग कमेंट करिएगा। अगर कोई आपके पास सुझाव हो या आप कोई सलाह देना चाहते हैं ताकि हमारी वीडियो और अच्छी से अच्छी बन सके, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।